आज के आमादेरे प्रथम शब्द भी होलो मैला प्रपिजम स्पेलिंग्धा होलो M-A-L-A-P-R-O-P-I-S-M मैला प्रपिजम ये मैला प्रपिजम सब्देर अर्थ होलो जे कोनो एक्टा निद्दिश्ट सब्देर मिसी उस करा अर्थात पुझ्जरन प्राइस सेन समोशामेक किन्तु अर्थण होचे भील्ब एधर नेर जे सब्देर गुल बशते बवहर करा है सेगुला प्रपिजम स्पेलिंग्धा है मैला प्रपिजम स्पोज क्यों बोल्लो जोगी कुनो एक्ट्यल वर्थ था के रोकों जेति दा पिनाकल अव प्रपिजम्धा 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 है एटा आमार एक्ट्योल वर्थ एक्ट्यल वर्थ एक्ट्यल वर्थ जोदी एरकम होया जे रोहिम इस दा पाइनापल अव प्रपिजम्धा प्रपिजम्धा है विदियो सब्देटी होच्छे मेनिया स्पेलिंग्ट होच्छे M-A-N-I-A मेनिया मेनिया मानी होच्छे जखन क्योँ खुब बेशी एक्साइटेड होये जाए शेटे जेकुने के चुनिये प्रपन शेटे के आम रापोलतु करी मेनिया शो एटा होते पारे इनिये दिष्टो कुनों बिशोईनी यह होते पारे एटारे इंग्लीश के चुँ सिनोनी माच्छे सिनोनमील होच्छे Crazed, excessive, excitement Insanity Delusion अर्थद अमरा बोलत पारे मेनिया सब्देर अर्थवच्छे उन माधर इले क्यों जोखोन खुब बशी excited होई जावे सब्दाए पॉजटिव दिख दियो होते पारे शोटिव दिख दियो होते पारे शोटिव दिख दिख दियो होते पारे मेनिया पर एजम्पल अट Christmas time एट तेम्पोरारी मेनिया अटेब अट आवावे सब्देन वार अटे आवर स्टर्ड़्ट अटन Father raised around town delivering presents and we children worked ourselves into a fever of excitement about what we hope to receive from Santa Claus. अहुले एई फेमिली ते तर मा एक्टर निद्दिश्टों काजे भीजे तर बाबाउं डेलिवरिंगेर काजे भीजे उसमसे समये अबंग बाच्छारा ओले एज एक्टर जिनिशनी एक्साइटमेंट होगे जे कोहन सांटा क्लास तादर के एशे गिफ्ट देबे ताहुले एई जे चाइल्ड एबों तादर मा एबों बाबा तारा बिन्नो बिन्नो पारपासे क्रिस्टमस टाइमें तादर काजमीें खुडी एक्साइटे तो लेटा के आमड़ा बोलते परी मेनिया शेकारुने सेंटेंसे लखा हुएचे कि एड़ क्रिस्टमस टाइम एड़ टेंपोररी मेनिया शेंटेंट अन आवर हाउस एलीटे क्यामरा बोलते परी मेनिया मेनिया मने होच्छे उन्मादना एक्खोन आबार अनेके शेरकोम जे अनेक खुद कुदे तरा सब कीछो पुश्कार राखते छाई परो इरुकमाई ज शेर्थर मळी करना मोली नहीं थार्बास्य गढानः सल्ड उन्मादना मेनिया पर खुलि नेकेत nis उन्मादना बोल्यू रेड़ वा रेड़ सीट रहाएं मेखते खाल कुद अंम्हें केट इस ओटेंए नेका तरेंस की काणव उन्मादने नर्मादना बैच सेटेंट्त प्लास्टिक जोप प्लांस। ताहोले बुजा जेलो, मॉली तार पोरिशकार पोरिचतिन का देंगे कुबी सिरियस। ये शेकरना बलाँचे मॉलीस मेनिया फोर कलिमीले नैस। फुरा घरे जा रा थीलो। कादर के बाने आंकोमफोटबल सिचुएशन फोले दिलो। कारून की शे बैटशिट टेर पोरी बोत्ते शेकरने कीगोल्लों प्लास्टिक जोफ गलोग बिछिये दिलो। विच खोना गाम्रा बोल सिखम जे मॉनिस मेलिया फोर क्लेनलीनेस। जेकर पोर्षकर प्णुरूच मोपल जोन्नों मॉलेड जे मैनिया आठ आठे यूकै काम्रा चैले बोलतु परी क्लीनलीनेस मेनिया उत्त। So what is the meaning of maynia? Maynia means insanity, illusion, crazy, excessive, excitement. उप्धे जकोनो किछो निया होते पाड़े. ज़खोनो किछो निया होते पारे शे टोसी जकोनो किछो निया होते पाड़े शेड जेकोनो किछो निया उन मत्त उता उन माधुला होई crazy, excessive, excitement होई. तो आपको नोब श्रीशे देगे आपको वो मैनिया Marginal M-A-R-G-I-N-A-L Marginal The meaning of the marginal is insignificant At the lower limit of quality Or related to or located at the marginal अथात marginal है दूट और खवाच एक्ट आच्छे खुबी खुद्रो तुच्छो ए और तो बाबोरीत होते परे अथवा एटे बाबोरीत होते परे ये कुणो की सुजोती कुणा एक्टार नी दीश्ट श्रीमानार प्रामते अवस्तित होए तो कुण शिटा के आमड़ा बोल्द परी marginal बोल्दे परे इखेले दूटो एक्जांपल देयार चेश्ट गड़ा होते एक्टा होच्छे Sam satisfied the marginal requirements for the job और माने होच्छे जे minimum requirement आछे जे minimum requirement जोवेर जोननो Sam satisfied उर्चे अबर आरेक्टा एक्जांपल देदे अमरे खाल कोरी the difference in quality between these two hand towels is only marginal और माने दूटो hand towel एर मोब्दे जे पार्थोको हेडा खुबी लोगोर्न ताहिले एक्ट्रे आमने देख्ते पार्थे marginal एर एक्चेली तूटो आलालालाल दा मीनिंग इद्धावाल so marginal आमने ताहिले ब्याभाहर कोड़ते पारी खुद्रो बाद्दू चोर्टे ब्याभाहर कोड़ते पारी अथवार आशेरा जेदी कुना निद्धिश्ण स्यमानार मद्धा अवस्ती तहाँ शेख्येद्द्रवाम्राभ marginal ब्याभाहर कोड़ते पारी materialistic materialistic बैटर बांगला मीनिंग उट्छे अर्थो मुखी आ अर्थो संबंदिव ये इंग्लिश मीनिंग लोजे preoccupied with material things reading for possessions बैटा एक्जाम्पल जोदे आमरा देखे all very young children are innocently materialistic when this is something that looks interesting they don't see why they should not have it so materialistic is related to money okay another example people are always going on and on about today's materialistic society but the craving to own more stuff has probably been with us since prehistoric times so materialistic is related to money mockish mockish is an adjective and the meaning of mockish is overly sentimental modeling mockish of the day so there is some example it is hard to believe that Trudy's mockish greeting card verses have made her so much money I guess people really do like their greeting cards to be filled with mushy sentiments meander meander is a verb so the spelling of the meander is S M E A N D E R meander meander it is meander it is meander so the English meaning is to travel along a winding or indirect route or to go astray from the topic so two sentences there the river meanders across the landscape in a series of gentle curves again there is another example professor jones delivered a meandering lecture that touched on several hundred distinct topics including shelley's hair style the disappearance of the dinosaurs Latin grammar and quantum mechanics last example we have seen we have seen the agent professor one or two topics we have seen more than one actor or actor relation but we have seen discuss so we have seen meandering lecture medium the spelling of medium is M M E D I U M medium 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 is a noun and the meaning is the means by which something is conveyed or placed a substance through which something is transferred or conveyed the materials used by an artist a human and the way of the the and the way of the . कोरivosे शे के मेट रियुलो कोलो आवान मेडियम होते पारे और भाग जोदी कोम्हकी चुट माथ्ध में आम रा कीचो ट्रान्सफार कोरी ख्यांग मेंशेग्जंत Wales उच्या संप्ते पारे मीडियम तो इफने कीछ एग्जाम्पल आसे आम्रा एग्जाम्पल कुले जो देखिए एले बुजा जाब देखिए we are trying to decide whether print or television will be a better medium for this advertisement तर्मने आक्टा निदिश्टो विग्गापनेर जन्नो आम्रा शिद्धान्तो नेयार चेश्टा कोछी जे प्रिंटिंग मीडियम नाकी तेलेविशन मीडियम इदिटार मुद्धे पूंटा बेटार में शेड़ा then another example coaxial cable is the medium by which cable television programming is distributed to viewers तर्मने cable television program जे गुलो आम्रा प्रोतिनियोत विवार रा देख्ते पाए so coaxial cable is the medium actually by which cable television programming is distributed to viewers another example she is an unusual artist his preferred medium is sand mixed with so we see here at different types of example and now hopefully we know how to use the word medium into a sentence melancholy the spelling of melancholy is m e l a n c h o l y melancholy this is an adjective and the meaning of melancholy is gloomy depressed and weary ज्यार बांगला अर्थों चे बन्मोरा अताशा नीराश भोग्नोरी दोई सिगुला के आम्रा बोलते पड़ी इंगलिशे melancholy gloomy depressed and weary Thomas always walks around with as melancholy an expression as he can manage because he thinks that a gloomy appearance will make him seem mysterious and interesting to girls thomas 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 thakurai तार expression तके बिशन नो एकारोने बा मोनमोरा एकारोने ही कोरी राखे जे तार धारोना जे एधरने बिशन नो मोनमोरा appearance-e-r माधो में शे बालिकार देर डिश्ट्या कोशन पोटते रहे another example the melancholy music in the restaurant basically killed what was left of my appellation the songs made me feel so sad i did not want to eat । તા રેશતરલને કાવાર જનો તેરએ જન ગીએ છે જાવાર પરે વેને મ્યુજીક ટા एक तो बिशन नो मुजिक, एक तो बिशाथपुर्ण नो मुजिक, एक तो निदाशा जो नो शेटा मुजिक, एक शुनार पर एक खावार इच्छे रेज लेल। So, the sentence is, the melancholy music in the restaurant basically killed what was left of my appetite. The songs made me feel so sad I did not want to eat. Melancholy is also a noun. Melancholy is also a noun. So, how we can use the noun? The spider waves and dead lips fist tuning the wedding cake brought a touch of melancholy to the celebration. Okay? The alternative adjective is melancholy and noun is melancholy. So, all are related to gloomy, depressed and weary situation. That means, melancholy is a negative word. Man mora, otasha, neeraasha, bhagnaurido. The adjective is a noun. So, melancholy, M-E-L-A-N-C-H-O-L-Y. Melee, M-E-L-W, Melee. The meaning of melancholy is a brawl, a confused fight or a struggle, a violent free-for-all. Chanel, a erosion of confusion. Jeromehuman, chewa's confusion Family and confusion. Communism will be the confusion and confused. axy and thunder E L W. So, here is some sentence. A melee broke out on the football field as our defeated players wanted their frustrations by throwing dirt clothes at the other team's cheerleaders. So, this is complete a melee. in all the melee of shoppers trying to get through the front door of the department store I got separated from my friend so melee means danga पाथा जेखाने कुप्षो में बिष्ट्रवावे एक्टा ग्रूपे शाते उन्हें एक्टा ग्रूपे र कन्फूशन क्रियेट हवे ताखन ये कॉंडो गोले स्ट्रिश्टी होई शेटा के आमना बोलते पारी melee M-E-L-E Menagery M-E-N-A-G-E-R-I-E Menagery This is the noun The meaning of Menagery is a collection of animals शादरान तो आम्राओने के आमदेर बासाई इविनमग धरनेर प्राणी पुष्ट वालो बासी तोखन जुदी ओनेक बूले अनिमेल कारो बासाई थाके तोखन वही collection of animals के आम्रा बोलते पारी Menagery So there is a sentence The Petersons have quite a menagery at their house Now that both the cat and the dog have had babies ता होले एजे बिडाल एबंग कुपूर Peterson एर बासाई रहे थे इदुटे के आक्षात ए आम्रा बोलते परी Menagery Okay, एबंग बला होचे जे बिराल एबंग कुपूरे रहान कींतो मात चान ओवाचे तेखाने बलते कारी जे अनेक गिलो कुपूर वाचे अनेक गिलो बिराल वाचे पहले ए शब्लेक एक्षाते शमण में आम्रा बोलते करी Menagery So, what is the meaning of the Menagery? A collection of animals The sentence is The Pitasans have quite a Menagery at their house Now that, both the cat and the dog have had babies So, the meaning of the Menagery is a collection of animals and this is a noun Another example, dog referred to his office as the Menagery because his co-workers acted like animals This is so ridiculous, so dog referred to his office as the Menagery So, dog said that our office is the Menagery in the office of the Menagery So, if you are going to work and work, you will be able to work with them Like animals Okay, this is Menagery M-E-N-A-G-E-R-I-E Menagery G-E-BVI E-N-A-G-E-R-I-D 0,000,000,000 A-G-E-R-I-E झाल झाल